तो स्वागत है आप सभी का अपने YouTube चैनल में एक और नए इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं SSC selection post X online form 2022 में जो फिलअप किए जाएंगे, इसी के बारे में आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे। तो दोस्तों, इस वैकेंसी को जानने के लिए सबसे पहले आना होगा अपने फ़ोन या जो पीसी है उसके किसी ब्राउज़र को आपको ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद आपको वहाँ पर सर्च करना होगा sarkari result डॉट कॉम। कुछ इस तरीके का इंटरफेस आपको वहाँ पर शो हो जाएगा और आपको यहाँ पर लेटेस्ट जॉब में आप देख सकते हैं कि यहाँ पर जो S S C selection post X online form दो हज़ार बाईस यहाँ पर आपको एक मिल जाएगा। इसी पर आपको क्लिक करके आपको इसके बारे में आपको हम बतलाएंगे कि क्या-क्या इसका जो क्राइटेरिया इसमें रखा गया है, क्या-क्या क्वालिफिकेशंस है, कितना आपको फ़ी पेमेंट करना होगा और कितना पोस्ट है, सारा डिटेल्स आपको हम इसी वीडियो में प्रोवाइड करने वाले हैं। तो वीडियो में अंत तक आप जरूर बने रहिएगा ताकि आपको हम इस पोस्ट के बारे में बेहद से बेहद जानकारी जो आपको हम प्राप्त कर पा करवा सकें। तो चलिए इस पर हम क्लिक कर लेते हैं। क्लिक करने के बाद जो है नया पेज नए इंटरफेस के साथ आपके पीसी पर या फ़ोन में आपको दिख जाएगा। इस तरीके का इंटरफेस आपके पीसी में शो होगा। आप यहाँ पर देख सकते हैं कि staff selection commission SSC various selection post X requirement 2022, मतलब विभिन्न पद पर जो है यहाँ पर जो है भर्ती जो है निकाला गया है। यहाँ पर एक जानकारी जो है यहाँ पर दे दिया गया है, तो चलिए मैं उस जानकारी को आपके साथ शेयर कर देता हूँ। इसका जो एप्लीकेशन का जो डेट जो है, जो फॉर्म जो फिलअप किए जाएंगे 12 मई 2022 से कब तक किए जाएंगे तो 13 जून 2022 तक किए जाएंगे, 11 बजे तक किए जाएंगे। और इसका जो लास्ट डेट ऑफ फी जो रखा गया है, लास्ट पेमेंट जो आप कर सकते हैं, ये 15 जून 2022 तक आप कर सकते हैं। और इसके बाद में और भी ज़्यादा जो है payment last date offline payment का जो है 18 जून तक रखा गया है। इसका जो एग्ज़ाम जो लिया जाएगा वो अगस्त 2022 में लिया जाएगा। एडमिट कार्ड जो है एग्ज़ाम से पहले आपको अवेलेबल करा दिया जाएगा। इसका अगर हम फी स्ट्रक्चर के बारे में बात करें तो इसमें जो जनरल, ई डब्ल्यू एस और ओ बी सी में जो है जितने भी कैटेगरी के जो आते हैं, मेल खास कर आते हैं, उनके लिए जो है हंड्रेड रुपी का जो फीस यहाँ पर रखा गया है। एस सी एस टी के लिए जो है किसी तरीके का कोई भी फ़ी आपको यहाँ पर पे नहीं करना होगा। ऑल कैटेगरी फीमेल, मतलब कि जितने भी महिलाएं हैं, चाहे वो किसी भी जाति से आएँ, किसी भी वर्ग से आएँ, उनके लिए जो है किसी तरीके का यहाँ पर जो है फ़ी पेमेंट आपको करने की आवश्यकता नहीं पड़ने वाली है। यहाँ पर जो एग्जामिनेशन का जो फ़ी जो होगा वो ऑनलाइन जो है debit card, credit card, net banking, S B I चालान के द्वारा आप यहाँ पर कर सकते हैं। इसके बाद अगर हम बात करें इसमें जो एज लिमिट जो रखा गया है दोस्तों, इसमें जो एज लिमिट रखा गया है दोस्तों वो मिनिमम जो कम से कम जो है 18 वर्ष रखा गया है और ज़्यादा से ज़्यादा जो है 30 वर्ष रखा गया है। इसमें बहुत सारे पोस्ट निकाला गया है, पोस्ट वाइज जो है यहाँ पर एज लिमिट को रखा गया है। उसके लिए आपको फुल नोटिफिकेशन पढ़ लीजिएगा, वहाँ से आपको मिल जाएगा कि कितना एज जो है क्राइटेरिया किस पोस्ट के लिए यहाँ पर रखा गया है। इसमें बहुत ज़्यादा जो है बेहद भर्ती जो निकाला गया है दो हज़ार बहुत बड़ी भर्ती है यहाँ पर, देख सकते हैं आप। SSC selection post vacancy जो है टोटल पोस्ट का जो डिटेल यदि हम बात करें तो दोस्तों दो हज़ार पैंसठ भर्ती जो यहाँ पर निकाला गया है। इसके लिए जो है आपका जो क्वालिफिकेशन क्या क्या होना चाहिए तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आप तो कम से कम मैट्रिक पास होने चाहिए, इसके बाद इंटरमीडिएट और ग्रेजुएशन आप किए होने चाहिए, तब आप इस फॉर्म को आप फिलअप कर पाइएगा। तो दोस्तों हम आपको बतला दें कि class tenth high school exam किसी भी बोर्ड के तहत यदि आप पास किए हुए हैं तो आप यहाँ पर फॉर्म को एलिजिबल हैं। और यहाँ पर टेन प्लस टू भी यदि आप किसी भी रिकॉग्नाइज्ड बोर्ड से यदि आप हैं, जो कि रिकॉग्नाइज्ड बोर्ड होना चाहिए, जो कि इंडिया का होना चाहिए, यदि आप उससे उत्तीर्ण किए हुए हैं तो आप यहाँ पर फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। बैचलर डिग्री जो है किसी भी स्ट्रीम से, यहाँ पर कोई स्पेशली नहीं रखा गया है, किसी भी स्ट्रीम से, किसी भी रिकॉग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी से भारत में जो यदि आप किए होंगे तो आप यहाँ पर फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। इन सारी पोस्ट पर जो है यहाँ पर भर्ती जो है निकाला गया है, यहाँ पर आप देख सकते हैं कि कितना सारा जो है यहाँ पर पोस्ट पर जो है आपको यहाँ पर भर्ती देखने को मिलने वाला है। इन सारी पोस्ट पर जो है यहाँ पर भर्ती निकाला गया है। SSC central region CR देख सकते हैं कि इन सारी पोस्ट पर जो है इन्हीं पोस्ट के लिए अलग अलग एज क्राइटेरिया जो यहाँ पर रखा गया है। आपको पूरा नोटिफिकेशन जाना होगा ताकि आप उसका बारे में फुल डिटेल्स पढ़ लें। तो ये जो काफ़ी अच्छा यहाँ पर जो पोस्ट जो है निकाला गया है, इसको अप्लाई करने के लिए आपको स्क्रॉल डाउन करते हुए आपको नीचे की ओर आना होगा। और जब आप नीचे की ओर आइएगा तो तब आपके सामने में कुछ इस तरीके का जो इंटरफेस आप यहाँ पर देख सकते हैं। यहाँ पर जो है अप्लाई आप चाहें तो ऑनलाइन यहाँ से भी कर सकते हैं, चाहे तो इसके ऑफिशियल वेबसाइट पर भी जा करके भी आप कर सकते हैं। यहाँ से आप रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। यहाँ पर इसके लिए एक वीडियो पहले से भी लगा दिया गया है, इसको भी आप देख सकते हैं। पोस्ट वाइज जो वैकेंसी है यहाँ पर देख सकते हैं। डाउनलोड नोटिफिकेशन, यहाँ से आप नोटिफिकेशन डाउनलोड कर सकते हैं। सिलेबस का जानकारी यहाँ से आप ले सकते हैं। इसके बाद बहुत सारा इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर जाने के लिए भी यहाँ पर जो है लिंक आपको प्रोवाइड कर दिया गया है। देख सकते हैं यहाँ पर जो ऑफिशियल जो आप जा सकते हो ऑफिशियल वेबसाइट पे, यहाँ पर जो पूरा ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर के वहाँ से भी आप ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। तो चलिए आशा करते हैं कि आपको वीडियो में दिया गया जो इन्फॉर्मेशन है आपको अच्छा लगा हो। अगर अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करके शेयर कर दीजिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में इसी तरह के इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय।